हेलो फ्रेंड, मैं सुनील गौर आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Hindi tube master में। दोस्तों, यदि आपके मोबाइल से कुछ फ़ोटो डिलीट हो गए हैं या फिर आपने जानबूझकर डिलीट किए हैं या फिर आपके मोबाइल के सालों पुराने फ़ोटो जो डिलीट हो चुके हैं उनको आप वापस लाना चाहते हैं तो फिर ये वीडियो आप देखते रहिए, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिसके द्वारा आप अपने साल दो साल पुराने मोबाइल के फ़ोटो भी वापस ला सकते हैं, और वो भी बहुत आसान तरीके से। यदि आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को दोस्तों देखते रहिए, और यदि आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी प्रकार की काम की वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, सबसे पहले हमें प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है Diskdigger photo recovery. ये आपको प्ले स्टोर से आसानी से मिल जाएगी। यदि फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है तो मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पे आप क्लिक करके डायरेक्ट यहाँ पे आ सकते हैं। इसकी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी लोगों ने इसको डाउनलोड किया हुआ है। ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है और इसी साल ये एप्लीकेशन लॉन्च हुई है और बहुत ही कमाल की ऐप है। दोस्तों आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और चलिए आप इसको ओपन करते हैं। जैसे ही हम इसको ओपन करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा और इसमें यदि आपका मोबाइल रूट है तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा फुल स्कैन रूट का, और यदि आपका मोबाइल रूट नहीं है तो आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट बेसिक फ़ोटो स्कैन। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल से डिलीट हुए लगभग वो सारे फ़ोटो वापस आ जाएंगे जो आपके मोबाइल में थे और जिनको आपने डिलीट किया था। तो चलिए इसको स्कैन करते हैं और ये स्कैन होने लगा है। हमारे मोबाइल के अंदर जितने भी फ़ोटो हैं उनको सबको ये तीन हज़ार के लगभग फ़ोटो इसने स्कैन कर लिए हैं, चार हज़ार। फ्रेंड, मेरा मोबाइल लगभग एक साल पुराना है और इसमें हज़ारों फ़ोटो मैंने डिलीट किए हैं, इसलिए इसमें काफ़ी टाइम लगेगा। छः सात हज़ार फ़ोटो तो ये स्कैन कर चुका है और ये स्कैन करता ही जा रहा है। फ्रेंड, मेरे पास एक मोबाइल था ए सी ड्यूस जो दो साल पहले ख़राब हो चुका था, जिसका थोड़ा सा डिस्प्ले टूट गया था और कैमरे वगैरह भी ख़राब हो गया था, तो वो कबाड़े में पड़ा हुआ था। तो मुझे ये एप्लीकेशन जैसे ही मिली, मैंने सबसे पहले उस मोबाइल के अंदर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया, क्योंकि उसके अंदर मेरे बहुत ही काम के फ़ोटो थे जो मुझे चाहिए थे। तो इस एप्लीकेशन की मदद से मैंने उसको स्कैन किए तो मुझे वो सारे फ़ोटो लगभग वापस मिल गए और मुझे बहुत खुशी हुई। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई ताकि आपको भी अपने पुराने डिलीट हुए फ़ोटो ले सकें। तो दोस्तों काफ़ी समय लगेगा इसमें, क्योंकि इसमें बहुत सारे फ़ोटो हैं। तो इसके लिए आप इसमें स्टॉप कर सकते हैं, ये स्टॉप का ऑप्शन है, यहाँ पे आप इसको रोक सकते हैं और बाद में इसको स्कैन कर सकते हैं। इतना ही मैं स्कैन कर लेता हूँ और जिन फ़ोटो को मुझे रिकवर करना है, सेव करना है, उन पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
जैसे मान लीजिए मैंने ये छः फ़ोटो सिलेक्ट कर लिए हैं, अब मैं इनको रिकवर करता हूँ। सिलेक्ट करने से ये हमारी गैलरी में सेव हो जाएंगे। इसके लिए आपको ये रिकवरी ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और इसमें आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन में आप ड्रॉप बॉक्स, गूगल ड्राइव और ईमेल पे सेव कर सकते हैं और दूसरे ऑप्शन में आप अपनी मोबाइल की लोकेशन आपकी गैलरी में सेव कर सकते हैं और तीसरे ऑप्शन में अपलोड कर सकते हैं आप एफ टी पी सर्वर। तो मैं सेकंड ऑप्शन चूज़ कर लेता हूँ और जो फ़ोटो मैंने सेलेक्ट किए थे वो मेरी मोबाइल की गैलरी में सेव हो चुके हैं। इसमें कुछ सेटिंग का ऑप्शन भी है और ये तीन बिंदी का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको इसमें ऑप्शन मिलता है कि आप एक साथ सारे फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हैं और चाहें तो अनसेलेक्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने डिलीट हुए फ़ोटो को वापस निकाल सकते हैं। और चलिए हम गैलरी में देखते हैं कि वो फ़ोटो कहाँ पर आए हैं हमारे। अब देखते हैं कहाँ पे आए हैं। ये देखिए, ये मेरे फ़ोटो इसमें यहाँ पे ये वापस आ गए हैं। तो फ्रेंड इस प्रकार से हम अपने डिलीट हुए फ़ोटो को वापस ला सकते हैं और आपको इस एप्लीकेशन को मोबाइल में रखने की आवश्यकता भी नहीं है। जब आपको इसकी ज़रूरत हो तब आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और अपने फ़ोटो वापस ले आइए। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड की मदद करने के लिए इसको शेयर कीजिएगा। तो चलता हूँ मैं, फिर मिलूँगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।